हेलो एवरीबॉडी, मैं Dr. Vikram Mhaskar हूं, एक घुटने और कंधे का विशेषज्ञ, और इस video में हम बात करने वाले हैं कई ऐसे कारण जो घुटनों में दर्द पैदा करती हैं जिसके बारे में हमने ज़्यादा बात नहीं की है। ये क्या होते हैं, ये क्यों होते हैं और इनका समाधान क्या है। एक है fractures अराउंड द knee. तो फ्रैक्चर क्या होता है? फ्रैक्चर होता है हड्डियों का टूटना, और घुटनों में जो है तीन हड्डियां होती हैं, जांघ की हड्डी, पैर की हड्डी और कटोरा। ये तीन हड्डी टूट सकते हैं कहीं कारण के वजह से। एक होता है चोट के कारण, आप बाइक चला रहे थे या आप चल रहे थे, सीढ़ियों से गिर गए, हड्डी टूट सकती है। कभी-कभी हड्डी अपने आप में कमजोर है तो ज्यादा चोट ना लगे लगने के कारण भी ये टूट सकती हैं, थोड़ी भी चोट लगने से। इनको हम बोलते हैं पैथोलॉजिकल fractures. ये ज़्यादातर दिखाई देते हैं इन लोगों में जो बूढ़े हो गए हैं, हड्डियां थोड़ी कमज़ोर हो गई है तो थोड़ी बहुत भी गिरने से ये टूट जाती हैं। कहीं ट्यूमर्स जो है अगर हड्डी में हो, ये हड्डियों को खा जाती हैं, कैल्शियम कम हो जाता है और हड्डी अपने आप टूट जाती है, जिनको हम पैथोलॉजिकल fractors बोलते हैं। दूसरा कारण है घुटने का दर्द का डिसलोकेशन, जिसके बारे में हमने ज़्यादा बात नहीं की है। तो डिसलोकेशन क्या होता है घुटने में? तो जैसे आप जानते हैं घुटना जो है ये तीन हड्डियों से बना है, पर जांघ की हड्डी और पैर की हड्डी को एकजुट रखने के लिए भगवान ने चार रस्सियां दी हैं, एक आगे की तरफ, एक पीछे की तरफ, एक अंदर की तरफ और एक बाहर की तरफ। नाउ आगे और पीछे वाली रस्सियां जो है घुटने को आगे और पीछे जाने से रोकती हैं, ऐसे। अंदर और बाहर वाली रस्सियां जो है ये घुटने को ऐसे और ऐसे जाने से रोकती हैं। नाउ कटोरे को भी बीच में रखने के लिए भगवान ने दो रस्सियां दी हैं, एक अंदर की तरफ और एक बाहर की तरफ। ये दोनों टग ऑफ वॉर खेल रहे हैं, दोनों जीत रहे हैं, इसीलिए कटोरा बीच में रहता है। अगर कोई भी लिगामेंट या स्नायुबंधु टूटे इन दोनों में से, तो कटोरा दूसरे स्नायुबंधु के तरफ जो है वो चला जाएगा, क्योंकि वो खींचाव होगी उस तरफ। और नॉर्मल होता है बाहर की तरफ जाना, क्योंकि ये टूट जाता है। नाउ ये जो चार लिगामेंट है मेन घुटने में जो मैंने आपको बताया था, ये भी टूट सकते हैं। जब ये टूट जाए, स्पेशली जब एक से ज्यादा टूट जाए, तो घुटना जो है ये अपनी जगह से हिल सकती है। जब ये ऐसे हिल जाती है कि ऊपर और नीचे वाली हड्डी बिल्कुल टच ना हो, इसको हम डिसलोकेशन बोलते हैं। जब ये ऐसे मूव हो जाए कि कुछ ना कुछ एरिया अभी भी टच कर रहा है, तो इसको हम सबलक्सेशन बोलते हैं। मतलब पूरी तरीके से ये अपना कॉन्टैक्ट लॉस नहीं किया है। नाउ जब ये हो जाए, ये इसका आसार है कि लिगामेंट टूटी हुई है, स्पेशली एक से ज्यादा लिगामेंट अगर मेन टिबियो फीमोरल जॉइंट में हो, जांग और पैर की हड्डी के बीच में, या एक ही लिगामेंट जब ये कटोरे में हो। इनका ट्रीटमेंट क्या है? अगर ये फ्रैक्चर है तो फ्रैक्चर को जोड़ना पड़ता है। कभी-कभी कई फ्रैक्चर जो है ऐसे होते हैं कि ये टूट गई है पर अपना जो रिलेशनशिप है वो मेंटेन्ड है, मतलब वो अपने जगह से हिली नहीं है। कभी-कभी प्लास्टर लगा के ये अपने आप ठीक हो जाता है छह हफ्ते से तीन महीने तक, डिपेंडिंग ऑन बच्चा है या एडल्ट है। अगर ये अपना रिलेशनशिप खो बैठे तो इसको फिक्स करना अनिवार्य है, या अगर फ्रैक्चर जोड़ के अंदर हो तो इसको फिक्स करना अनिवार्य है ताकि घुटने का संतुलन ना बिगड़े और घुटना जो है वो स्मूथ रहे और रगड़ ना खाए। और ये हम कैसे करते हैं? कई ऐसे तरीके के इम्प्लांट्स मिलते हैं जैसे नेल हो या प्लेट हो, पेच हो, कभी-कभी दूरबीन के द्वारा भी हम इसे फिक्स कर पाते हैं इन हड्डियों को। अगर डिसलोकेशन है तो पहले चीज है घुटने का संतुलन वापस ले आओ, मतलब हड्डी को दूसरे हड्डी के ऊपर बिठाओ और सही तरीके से बिठाओ और कंफर्म करो कि ये सही तरीके से बैठा है। जैसे आपने वो कर दिया, अगला स्टेप होगा जो लिगामेंट टूटे हैं उनको वापस बनाओ जो दूरबीन के द्वारा होती हैं, और अगर गद्दी भी टूटी है तो उसको भी अपने आप दूरबीन के द्वारा अपनी जगह पे बिठा दो या रिपेयर करो। कहीं ऐसे भी कारण हैं जैसे ओवर यूज हो। ओवर यूज क्या होता है? जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल करना। जैसे कोई रनर हो, क्रिकेट प्लेयर हो, तो इनको होता रहता है। जैसे सचिन तेंदुलकर को भी टेनिस एल्बो हुआ था। ये क्यों हुआ था? चोट के कारण नहीं, क्योंकि वो सिक्सर मारते जाते हैं। जब ये मारते जाते हैं, ऑफ कोर्स अलग-अलग अंगों पे अलग-अलग प्रेशर होता है, जिसके वजह से वो अंग टूट भी सकती है या उस पर सूजन भी आ सकती है, जिसको हम ओवर यूज बोलते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये video से जानकारी मिली है घुटने के दर्द के बारे में। अगर आपको मेरा video अच्छा लगा तो please like and subscribe to my channel. Thank you.